31 अगस्त से पूरक शहर में भी विखन हर्ता भगवान गनेश की प्रतिमा स्थापित कर पूरे विधी विधान से 9 दिनों तक उनकी पूजा अर्चना कर सेवा की गई सभी चोटे बड़े पंडालों में आयजित किया गया सभी भक्तों ने शरधा पूर्वक अपने अपने घरों और पंडालों में पूर्डी तनमैता से गणपती महराज की अराधना की इसके बाद शुक्रुवार से भगवान गनेश की प्रतिमाओं के विसर्जन का सलसिला प्रारब हुआ इसी कड़ी में पावर हाउस केम्प बन मार्केट में विराजित भगवान गनेश की प्रतिमा का विसर्जन धुमाल की थापों के बीच किया गया जिसमें शेत्रवासियों ने भर्वचर का हिस्सा लिया और वित्न हर्ता भगवान गनेश के अगले वर्ष जल्द आने की गुहार लगाते हुए विदाई दी। आए देखते हैं इसकी कुछ खास चल किया। आए चैनि में तनो दी। आए देखते हैं ज्ग आए! झाल झाल